Hello friends, Amina boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको step kurti की कटिंग बताने वाला हूं। जो पतली स्टेप होती है उसकी कटिंग बताने वाला हूं कि आप उसको किस तरीके से कटिंग कर सकते हैं। तो ये सीखने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों इसमें आपको बस तीन नाप की ज़रूरत है, चेस्ट, कमर और हिप। एक होगी लेंथ, लंबाई यानी, ठीक है। लंबाई हम यहाँ पे 40 रख लेते हैं, आप कुछ भी रख सकते हो। चेस्ट का नाप दोस्तों हम यहाँ पे रख लेते हैं 19 इंच, ये हाफ तैयार नाप रख रहा हूँ मैं। कमर का रख लेते हैं 16, हिप का रख लेते हैं दोस्तों हम साढ़े बीस। तो ये हमारा नाप हो गया। अब दोस्तों हम इसको बनाएंगे कैसे, तो देखिए सबसे मेन चीज़ आपको मैं एक पेपर पे कटिंग करके दिखा रहा हूँ, आप इसी के हिसाब से कटिंग कर सकते हैं। ऊपर की साइड आप देखेंगे दोस्तों बिल्कुल सीधा है, इधर देखेंगे ये भी बिल्कुल सीधा है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम इस तरीके से देखिए इंची टेप रखेंगे और यहाँ पे निशान लगाएंगे। तो पहला निशान इसमें आएगा दोस्तों सेवन इंच का, ठीक है, ध्यान रखना जो मैं आपको निशान लगा के दिखा रहा हूँ। दूसरा निशान दोस्तों आप कमर का ले लेंगे साढ़े चौदह पे, तीसरा हिप का ले लेंगे साढ़े इक्कीस पे, और यहाँ पर आपको लंबाई चालीस रखनी है तो साढ़े चालीस का निशान लगा लेंगे। अब दोस्तों ये जितने भी मैंने निशान लगाए हैं इस सीधे फुट्टे की मदद से आप इसको सीधा कर लेंगे। तो निशान हमने यहाँ पे सीधे लगा दिए, देखिए नीचे तक। अब सात इंच की जो आर्मोल लेंथ है यहाँ पे हम रखेंगे अपनी चेस्ट का नाप, जो कि है उन्नीस, उन्नीस का हाफ होगा दोस्तों साढ़े नौ, ठीक है। कमर का नाप सोलह है, इसको हम लगाएंगे अपनी साढ़े चौदह इंच वाली लेंथ पे, तो सोलह का हाफ होगा दोस्तों आठ इंच। ये दोस्तों कमीज़ का नाप उतारा गया है, वो नाप आपको मैं बता रहा हूँ, तैयार नाप। उसका दोस्तों साढ़े इक्कीस इंच पे आपको हिप का नाप रखना है, जो कि यहाँ पे आप देखेंगे मैंने लिखा है साढ़े बीस इंच, तो दस इंच, सवा दस इंच का ये नाप आएगा। घेरा आपको स्ट्रेट रखना है तो सवा दस रख लें, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पे एक सीधा स्केल लेना है, जो कि ये वाला स्केल है। इसको हिप के निशान से नीचे वाले निशान तक हम मिला के इसको इस तरीके से दोस्तों निशान लगा देंगे। अब आपको जितना तुरपाई के फोल्ड के लिए चाहिए एक्स्ट्रा कपड़ा, उतना निशान अब एक और लगा लें। ये निशान हो गया, इसको हम यहाँ पे चाक का निशान बना देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लेंगे सेफ पट्टी, ये वाला साइड आप देखना, इसको हम इस निशान से लग के कमर के निशान तक रखेंगे और यहाँ पे दोस्तों उठा देंगे एक, और कमर से लेके हिप तक रखेंगे दोस्तों इसको, और इस तरीके से उठा देंगे। तो ये दोस्तों कमीज़ का नाप था जो कि हमने पूरी फिटिंग यहाँ पे लगा दी। इसके अंदर दोस्तों बस लंबाई और ये तीन नाप चाहिए होती है, इसमें बाजू वगैरह होती नहीं है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको यहाँ कितना मार्जिन देना है, तो यहाँ पे हम देखिए सवा दो इंच का यहाँ पे मार्जिन रख लेते हैं कमर पे, यहाँ पे हम दो इंच का रख लेते हैं।
और इसको हम इसी तरीके से सेव दे देते हैं, ठीक है। आप चाहे तो एक और रख लें या अपने हिसाब से रख लें, आपको कितना मार्जिन रखना है। अब दोस्तों ये मार्जिन जो हम है यहाँ पे हम कट करेंगे, जो मैंने करा ना ये कट करेंगे पूरा नीचे तक। अब तो दोस्तों ये आपका पूरा का पूरा अच्छी तरीके से निशान यहाँ पे लग चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे हमें कटिंग करना है, ये मैंने आपको पूरा समझा दिया। अब जो मैं आपको बता रहा हूँ इस चीज़ पे आपको ख़ास तौर पे ध्यान देना है। दोस्तों यहाँ की लाइन हमारी बिल्कुल सीधी थी, जो कि हमने देखी यहाँ पे सात इंच पे रखा है, यहाँ पर भी बराबर में सात इंच पे आ रही है लाइन, ठीक है। अब आपको गला ब्रॉड कितना बनाना है, मान लीजिए मेरे को गला इस साइज़ में मैं रखूँगा साढ़े सात ब्रॉड, तो यहाँ पे पौने चार इंच का निशान लगाऊंगा, पौने चार का निशान दोस्तों मैं यहाँ पे लगाऊंगा, ध्यान से देखना इस चीज़ को। और इसको कर लूँगा दोस्तों मैं इसकी मदद से सीधा, ये देखिए मैं यहाँ पर इसको सीधा कर लेता हूँ। अब दोस्तों सीधा करने के बाद गले का डीप आपको कितना रखना है, तो जैसे मान लीजिए मेरा फ्रंट का गला जो डीप है, हम सीधा नहीं नापेंगे तिरछे में दोस्तों, अगर हम सीधा नापते हैं ना तो गले का जो मेजरमेंट होता है वो बिगड़ जाता है, हम तिरछे में यहीं से नापेंगे। जैसे मान लीजिए गला ब्रॉड आपको सात इंच का रखना है, ठीक है, या साढ़े सात का रखना है, तो मान लीजिए मैं यहाँ पर गला डीप रखता हूँ सात इंच का, तो मैं यहाँ पर इस तरीके से साढ़े सात का निशान लगाऊंगा, ठीक है। और इसको हम इस तरीके से ये शेप दे देंगे। अब ये जो शेप दी है ना, ये भी ध्यान रखें, पहले आप निशान लगा लें कितनी स्टेप आपको रखनी है। तो मैंने ऊपर से सवा चार इंच पे ही निशान लगाया है, तो आप पहले ऊपर से एक निशान लगा लें सवा चार पे, और यहीं से आप इसको शेप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे राउंड शेप देता हूँ, क्योंकि इसके अंदर दोस्तों राउंड शेप बहुत अच्छी रहती है। ये देखिए राउंड शेप दे दी। राउंड शेप देने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप इसको दे दीजिए इस तरीके की शेप। देखिए यहाँ पे फ्रेंच कर्व मैं यूज़ कर रहा हूँ, इसको हम ऐसे रखेंगे, ठीक है, और यहाँ पर हम दे देंगे इस तरीके से शेप। फ्रेंच कर्व ना भी हो तो आप यहाँ पर चौक की मदद से निशान दे सकते हो। ये निशान हमारा इस तरीके से यहाँ पे डाउन हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब आपको ये चीज़ आपको ध्यान देनी है बहुत गौर से कि हमने जो ये निशान लगाया है ना दोस्तों, ये वाला जो निशान था इसको आपको बिल्कुल नहीं भूलना। हमने यहाँ पर ये सवा चार इंच पे लगाया, ठीक है। गले का ब्रॉड जो था हमारा पौने चार था, यहाँ भी साढ़े सात का आधा पौने चार होता है ना, यहाँ भी हमने पौने चार रखा और इसी पर हमने लाइन लेके इसको हमने ऐसे सेप दे दी है, ठीक है। इसमें कोई तीरा नहीं है, कोई फ्रंट नहीं है, कोई कुछ नहीं है, बस इसी तरीके से करना है। अब इसको कर लेंगे दोस्तों हम कटिंग, तो ध्यान से देखना, हम इसको इस तरीके से दोस्तों कट करेंगे। फिर दोस्तों इस निशान पे हम इसको कटिंग करेंगे, देखिए ऐसे। अब यहाँ पे दोस्तों ये मैं तिरछा कट करता हूँ, ये मेरी आदत है। अब इसको नीचे तक निशान को हमें इसी निशान पे देखिए दोस्तों कटिंग करना है। ये देखिए मैं आपको पूरी कटिंग करके दिखा देता हूँ इसको।
फिर उसके बाद दोस्तों हम इसको यहाँ पर लंबाई में कटिंग कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम पेपर को निकाल लेते हैं। तो दोस्तों आप देखेंगे कि हमारा जो फ्रंट वाला है ना, ये इस तरीके से दोस्तों कटिंग हो जाता है। अब मैं आपको जो चीज़ समझा रहा हूँ ध्यान से समझना दोस्तों। अगर आप इसमें बैक में भी बिल्कुल मतलब देखिए यहाँ पे मेरे को दिखाऊं, यहाँ पर अगर आपको पतली पट्टी वाला चाहिए, बैक में भी आप सेम डीप गला रखना चाहते हैं तो दोस्तों बिल्कुल जैसे हमने फ्रंट कटिंग करा इक्वल इसको कटिंग कर देना है, कुछ भी चेंजेस नहीं करनी, आपका ये कटिंग हो जाएगा। लेकिन मैं इसके अंदर पीछे से ना बिल्कुल इस तरीके से सीधी पट्टी रखना चाहता हूँ, ठीक है। और फ्रंट में हमारा जो है स्टेप आ जाएगी। किस तरीके से हम इसे कटिंग करेंगे वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए इसके लिए हम दूसरा पेपर ले लेते हैं। अगर आपको सेम ऐसा करना है तो मैंने आपको बता दिया दोस्तों, बिल्कुल बैक पल्ला भी बिल्कुल सेम कटिंग कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बैक जो अलग कटिंग करके दिखाने वाला हूँ उसको मैं समझा देता हूँ कि किस तरीके से वो कटिंग होगा। तो देखिए दोस्तों एक पेपर मैंने और ले लिया। ये बिल्कुल यहाँ का पेपर ना आपका सीधा होना चाहिए, बिल्कुल भी टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए। अब मैं ऊपर से देखिए इसको ऐसे मिला लेता हूँ। हमने इसे बिल्कुल इक्वल ऐसे रख लिया। अब सबसे पहला काम दोस्तों हमारा यहाँ पे क्या होगा, हमने यहाँ पे कुछ वेट रख के इस तरीके से वेट रख लेते हैं। और अभी हम फ़िलहाल के लिए इसको इतना ऊपर से ना इसे सेम कटिंग कर लेते हैं, बिल्कुल नीचे तक इसको सेम कटिंग करके उतार लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे बिल्कुल इसको इक्वल कटिंग कर लिया नीचे तक, आप देख सकते हैं ये हमारा एक पल्ला, ये हमारा दूसरा पल्ला, बिल्कुल एक इक्वल कटिंग किया है, ठीक है। यहाँ पे आप कट वगैरह लगा लें, जहाँ जहाँ आपका साइज में कट लगेंगे वहाँ पे कुटका लगा लें। अब एक चीज़ को आपको ध्यान से समझना है दोस्तों, अगर आपको बैक पल्ला बिल्कुल इसी के बराबर देना हो तो आप इसको इक्वल कटिंग कर लेंगे, फ्रंट बैक बिल्कुल बराबर हो जाएगी। लेकिन हम यहाँ पे बैक ओपन बनाने वाले हैं बिल्कुल, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे ध्यान से देखना, इसकी जो आर्मो लेंथ का निशान है इसको यहाँ पे एक निशान यहाँ लगाएंगे और यहाँ पे दोस्तों लाइन में हमारा जा रहा है ये वाला निशान, इसको यहाँ पे हम कर लेंगे। ध्यान से देखना जो मैं बताने वाला हूँ, इसको हम ऐसे हटा देंगे। इस निशान को दोस्तों हम इसकी मदद से देखिए, इसकी मदद से इसको ऐसा कर लेंगे। ऐसा करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे हम आधा इंच का मार्जिन छोड़ के इसको कर लेंगे कटिंग, ठीक है। आप एक पैर का मार्जिन छोड़ लेंगे आधा इंच का, यहाँ पर हम इसको कर लेंगे सीधा कटिंग। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा ये वाला हिस्सा बिल्कुल कट हो चुका है। और यहाँ पर भी हम पौने चार इंच, देखिए फ्रंट में हमने जितना निशान लगाया ना ये वाला पौने चार पे, हमें यहाँ पर भी पौने चार इंच का जो है निशान लगाना है। और यहाँ पे दोस्तों हम कट लगा लेंगे इस तरीके से।
तो ये देखिए दोस्तों हमारे यहाँ पे स्टेप वाली जो कमीज़ है ना, जिसमें बैक सीधी और यहाँ पे यहाँ पे आपकी स्टेप आ जाएगी पतली वाली, ठीक है। और ये हमारा जो हमने कटिंग किया है ना, ये हो जाएगा हमारा बाद में फोल्ड, तो यहाँ पे हमारी फिटिंग लग जाएगी, इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा, फिटिंग लग जाएगी। तो दोस्तों ये तो अभी हमने आपको जस्ट एक पैटर्न कटिंग करके दिखाया है। मेन आपको ये किस तरीके से बनाना है इसके ऊपर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो आएगी। इसके जो सेकंड पार्ट होगा, ये अभी आपका फर्स्ट पार्ट है। सेकंड पार्ट में दोस्तों इसी पैटर्न की मदद से बिल्कुल सेम हम जो है कपड़ा कटिंग करके आपको इसकी स्टिचिंग बताएंगे कि आप इसकी स्टिचिंग कैसे कर सकते हैं। और दोस्तों ये पैटर्न्स हैं, आने वाले टाइम में हम इस तरीके के पैटर्न्स जो है अपने amina boutique स्टोर पर बेचेंगे। हमारी एप्लीकेशन आने वाली है तो हम ये सेल भी करेंगे। अभी फ़िलहाल अगर आपको हमारे आ, पे, पैट, पेपर पैटर्न चाहिए हो तो अभी आपको कमीज़ वगैरह के मिल जाएंगे, लेकिन इस तरह की कुर्ती, डिजाइनर कुर्ती के आपको बाद में मिलेंगे पैटर्न। इसको यूज़ कैसे करना है, ठीक है, वो सब आपको वीडियो के थ्रू बता दिया जाएगा। लेकिन आप यहाँ पे देखें, मैंने आपको बहुत ईजी तरीके से यहाँ पे इस टाइप इसकी जो है कटिंग बता दी है, लेकिन इसकी स्टिचिंग किस तरीके से होनी है तो दोस्तों आप वेट करें, आने वाली वीडियो इसी के ऊपर है। इसमें मैं आपको पूरा अच्छे तरीके से बनाने का तरीका बताऊंगा कि आप इसे कैसे बनाएंगे फिनिशिंग के साथ, और बहुत आराम से दोस्तों आप बना लेंगे। इसमें कुछ काम ही नहीं है, समझ लो आपने ये हिस्सा पलटना है और आपकी कमीज़ रेडी है। और इसके अंदर एक चीज़ और हो जाती है दोस्तों, जैसे अभी ने नाप लिया, अगर फिटिंग हल्की सी लूज़ है तो हम इसे बाद में आराम से इसको सिलाई से ऐसे दबा देंगे, फिटिंग हमारी ओके भी हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर हमने आपको पूरी कटिंग दिखा दी। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.